Hello student, welcome to our YouTube channel commerce proficiency. आज की क्लास में हम कवर करेंगे topic comparative evolution, evaluation of internal और external economies और internal और एक्सटर्नल diseconomies के बारे में। इसे लास्ट क्लास में हमने कवर किया था कि कैसे external economies है जो एक फर्म और इंडस्ट्री गेट करती है external economies के अंदर कवर किया था टॉपिक। अगर अभी तक आपने लास्ट क्लास नहीं देखी, देखिए ताकि आपकी स्टडी में कंसिस्टेंसी बनी रहे। अगर अभी तक आपने मेरे चैनल commerce proficiency को subscribe नहीं किया, subscribe कीजिए, बेल आइकन जरूर प्रेस कीजिए ताकि जब भी मैं न्यू वीडियोस अपलोड करूं सबसे पहले नोटिफिकेशन आपके पास जाए, आप वीडियोस को सबसे पहले देखकर आपकी स्टडी बूस्टअप हो। Comparative evaluation of internal और external इकोनॉमी, यानी कि यहाँ पे हम कंपेयर करके देखते हैं कि internal economies और external economies के बीच में क्या सिमिलैरिटीज़ हैं। प्रोफेसर केयर्नक्रॉस के हिसाब से जो external economies होती हैं do not differ from internal economy in any significant manner. जो प्रोफेसर केयर्नक्रॉस कहते हैं कि जो external इकोनॉमी है वो internal इकोनॉमी से किसी सिग्निफिकेंट मैनर से वो अलग नहीं है। What are internal economy for one firm may constitute external economy for another firm. कहते हैं जो इकोनॉमी एक फर्म के लिए internal economies होती है वही इकोनॉमी दूसरी फर्म के लिए external इकोनॉमी होती है। हर एक फर्म का जो मेन मोटिव होता है वो क्या होता है बच्चों, प्रॉफिट को बढ़ाना, मैक्सिमम करना। Under a given arrangement irrespective of the fact whether it arise due to external और internal इकोनॉमी। तो यहाँ पे एक फर्म चाहती है कि प्रॉफिट को मैक्सिमम से मैक्सिमम ले, चाहे वो कोई मर्जी इकोनॉमी हो, चाहे external इकोनॉमी हो चाहे internal इकोनॉमी हो, तो इस तरीके से अरेंजमेंट करेगी उसका प्रॉफिट क्या हो जाए, मैक्सिमम हो जाए। तो यहाँ पे इनके बीच में डिफरेंस क्या होता है internal और external economies के बीच में। कहते हैं at a given time internal economy are beneficial to a particular firm. हमने कवर किया था बच्चों के internal economies कौन सी होती हैं कि जो स्पेसिफिक फर्म अपने स्केल ऑफ प्रोडक्शन को बढ़ाएगी सिर्फ उसी फर्म का जो internal इकोनॉमी का बेनिफिट मिलता है तो ये फर्म पार्टिकुलर फर्म को मिलती है, जबकि जो external economies होती थी ये जितनी भी इंडस्ट्री के अंदर फर्में थी सभी को जो इसका बेनिफिट देखने को मिलता था। नेक्स्ट आते कि जब internal इकोनॉमी की बात की जाए, only one firm earns large profit due to fall in its cost of production. जो internal इकोनॉमी होती है वो फर्म स्पेसिफिक होती है, जो फर्म अपने स्केल ऑफ प्रोडक्शन को बढ़ाती थी तो उससे उसकी कॉस्ट है जो वो प्रोडक्शन की कम चली जाती थी, जिस कारण से लार्ज प्रॉफिट का जो बेनिफिट ले पाती थी। लेकिन जो external इकोनॉमी होती है, जितनी भी इंडस्ट्री के अंदर फर्में होती हैं सभी के ऊपर इसका इफेक्ट है जो देखने को मिलता है। External economy are very much beneficial to developing country. जो external इकोनॉमी होती हैं ये ज़्यादातर किसको बेनिफिशियल रहती हैं, जो डेवलपिंग कंट्रीज़ होती हैं, क्योंकि जब गवर्नमेंट होती है जो इन कंट्रियों की इन्वेस्ट करती है जनरली ऑन ट्रांसपोर्ट, क्योंकि जो डेवलपिंग कंट्रीज़ होती है तो डेवलपिंग कंट्रीज़ के अंदर जो गवर्नमेंट होती है ज़्यादातर कहाँ इन्वेस्ट करती है, ट्रांसपोर्ट के अंदर।
कम्युनिकेशन के अंदर पावर, रिसोर्सेज, टेक्नोलॉजी एटसेट्रा। तो इस कारण से जितनी भी फर्में होती है इंडस्ट्री के अंदर वो उन सभी फर्मों का जिस चीज़ का बेनिफिट मिलता है। नेक्स्ट आता है diseconomies of scale और कॉजेज ऑफ diminishing return. अब यहाँ पे economies ही बचते हैं, diseconomies होती हैं नुकसान कि जो नुकसान हुए है स्केल को बढ़ाने से, स्केल ऑफ प्रोडक्शन को बढ़ाने से नुकसान हुए तो क्या रीज़न रहते हैं उसके, या फिर जो diminishing return लागू हुई है तो उसका कारण क्या है कि जब एक फर्म एक इंडस्ट्री इंजॉय करते इकोनॉमी सिर्फ एक सर्टेन लिमिट तक करती है, जहाँ तक उसके रिसोर्सेज का ऑप्टिमम यूटिलाइजेशन होता है, सिर्फ वहाँ तक है जो वो अपने बेनिफिट ले पाते हैं, economies ले पाती है, जो फर्म हो चाहे इंडस्ट्री हो। हैविंग रीच दिस लिमिट, जब वो उस लिमिट के ऊपर पहुँच जाते हैं जहाँ पे ऑप्टिमम प्रोडक्शन होता है, ऑप्टिमम आउटपुट लेवल होता है, these very economies turn into diseconomy. तो यहाँ पे जैसे ही वो लिमिट है जो क्रॉस की जाती है ऑप्टिमम लेवल के बाद, तो वो डिसइकॉनमी होनी शुरू हो जाती है फर्म को। ऑप्टिमम लेवल पे पहुँचने के बाद जब फर्म अपने लेवल ऑफ आउटपुट को बढ़ाने की कोशिश करती है तो रिजल्ट क्या निकलता है कि जितना फैक्ट्री इनपुट के अंदर बढ़ाया जाता है, चेंज किया जाता है, उतना आउटपुट के अंदर जो इंक्रीजमेंट नहीं मिलता। यानी कि जिस प्रपोर्शन से इनपुट को बढ़ाया गया है, इनपुट के अंदर जैसे अपन ले लेते हैं एग्जांपल के लिए, इनपुट में जो लेबर बढ़ा दी या फिर रॉ मटेरियल बढ़ा दिया या मशीनरी प्लांट वटेवर जो भी इनपुट फैक्ट्री इनपुट बढ़ाए गए हैं, तो उससे रिजल्ट क्या हुआ कि जितना जिस प्रोपोर्शन में इनपुट बढ़ाएगा, जब उस सेम प्रोपोर्शन में आउटपुट नहीं मिलता, यानी diminishing रेट से जो आउटपुट मिलता है, तो उसको अपन क्या बोलते हैं, diminishing return या फिर diseconomies of scale. After a point consequently diminishing return to scale operate. तो यहाँ पे जब ऑप्टिमम लेवल होता है, ऑप्टिमम लेवल के बाद जो फर्म को क्या रिजल्ट मिलते हैं diminishing return के, कि जो रिटर्न होती है वो डाउन जानी शुरू हो जाती है फर्म के लिए। When the scale of production enlarge beyond a particular limit, जब एक लिमिट के बाद फर्म आउटपुट को बढ़ाने की कोशिश करती है तो यहाँ से डिसइकॉनमी है जो मिलनी शुरू हो जाती है फर्म को। By several factor operating simultaneously the diseconomy of scale may be of two type. तो यहाँ पे जो diseconomies होती हैं दो तरीके की होती हैं, internal diseconomies और external diseconomy. जैसे हमारी economies दो तरीके की थी, internal economies और external इकोनॉमी, तो वैसे ही internal diseconomy और external diseconomy भी दो तरीके से ही हैं। internal diseconomies क्या होती है, internal यानी कि ये फर्म स्पेसिफिक होती है, जिस फर्म ने अपने स्केल ऑफ प्रोडक्शन को बियॉन्ड एक ऑप्टिमम लेवल के बढ़ाया है तो उसको फर्म स्पेसिफिक कोई सिर्फ क्या मिलेंगी, diseconomies मिलेंगी।
Internal diseconomy are those diseconomy which are experienced by a particular firm when enlarges its productions beyond a point. यानी कि एक ऑप्टिमम लेवल के बाद जब फर्म ने, स्पेसिफिक फर्म ने जब आउटपुट को, स्केल को बढ़ाने की कोशिश की तो उससे डिसइकॉनमीज जो शुरू हो गई हैं, स्टार्ट हो गई हैं। Unwieldy management is the principal cause of diseconomies of scale और internal diseconomy is a difficulty of large scale management. तो अभी यहाँ पे डिसइकॉनमीज क्या रहते हैं, तो मेन कारण रहता है मैनेजमेंट का कमज़ोर पड़ जाना, क्योंकि जैसे ही कंट्रोल हाथ से छूट जाता है, कंट्रोल हाथ से कब निकलता है, जब फर्म हद से ज़्यादा प्रोडक्शन को बढ़ा देती है। तो जब हद से ज़्यादा प्रोडक्शन को बढ़ाया जाता है तो रिजल्ट क्या निकलता है कि मैनेजमेंट कमज़ोर पड़ जाती है। मैनेजमेंट के कमज़ोर होने से वेस्टेज होने स्टार्ट हो जाते हैं, जिस कारण से फ़ायदे होने के बजाय क्या होते हैं, नुकसान होने शुरू हो जाते हैं। As a firm expand difficulty of management go on multiplying. जैसे जैसे बिजनेस का साइज बढ़ता गया, फर्म एक्सपेंड होती गई है, वैसे वैसे जो मैनेजमेंट को बहुत सारी दिक्कतों का सामना करना पड़ा, मैनेजमेंट में दिक्कत आ गई है। In a big firm it become pretty difficult to coordinate the work of different section. तो यहाँ पे जो अलग अलग सेक्शंस के अंदर काम किया जाता है तो उन हर एक सेक्शन के अंदर सहयोग कर पाना, कोऑपरेट कर पाना क्या होगा, कमज़ोर होगा। कोऑर्डिनेशन की क्या होगी, कमी होगी। जब कोऑर्डिनेशन कम पड़ जाते हैं तो जब कोऑर्डिनेशन की कमी के कारण ही क्या होता है, कम्युनिकेशन गैप हो जाता है। कम्युनिकेशन गैप होने के कारण ही क्या होता है, तो मिसमैनेजमेंट के जो चांसेस बढ़ जाते हैं। It also entails problems of bureaucratic red tapes. Moreover, it become a tough problems to supervise a work spread all over. तो यहाँ पे दिक्कतें बढ़नी शुरू हो जाती है कि सुपरविज़न की कमी हो जाती है, देख रेख यानी कि संभाल नहीं कर पाते हैं प्रॉपर तरीके से जो सुपरविज़न की ज़रूरत होती है। जब सुपरविज़न नहीं हो पाती तो उस कारण से वेस्टेज बढ़नी शुरू हो जाती हैं। It adversely affect the operations, operational efficiency of the firm. तो इसका एडवर्स इफेक्ट बनता है, जो कंपनी की एफिशिएंसी होता है, ऑपरेशन एफिशिएंसी है फर्म की, वो एडवर्सली, एडवर्सली इफेक्ट होनी शुरू हो जाती है, यानी कि नेगेटिव इफेक्ट है जो उसके ऊपर देखने को मिलता है। Internal diseconomies क्या होती है, ओवरव्यू बता देते हैं बच्चों कि ये internal डिसइकॉनमी सिर्फ एक फर्म स्पेसिफिक होती है, जो फर्म ऑप्टिमम लेवल के बियॉन्ड जाकर के आउटपुट लेवल को बढ़ाने की कोशिश करती है तो वो फर्म क्या करते हैं, internal diseconomies का सामना करती है। इसका मेन कारण क्या रहता है कि मैनेजमेंट का वीक पड़ जाना, कि जैसे ही हद से ज़्यादा लेवल ऑफ आउटपुट को बढ़ाया गया, स्केल बढ़ने से कोऑर्डिनेशन है जो डिपार्टमेंट्स के बीच में वीक पड़ गया, कोऑर्डिनेशन कमज़ोर होने के कारण जो मैनेजमेंट हाथ से निकलती गई। मैनेजमेंट हाथ से निकलने का रीज़न क्या, कारण क्या रहता है, स्केल का हद से ज़्यादा बढ़ जाना। तो यहाँ पे जैसे मैनेजमेंट वीक पड़ गई है तो वैसे वैसे क्या होता है, वेस्टेज बढ़नी शुरू हो जाती है। वेस्टेज बढ़ने के कारण क्या होता है, फर्म को फिर फ़ायदे होने के बजाय क्या होता है, नुकसान होना शुरू हो जाता है, जिसको बोलते हैं internal diseconomies. डेफिनेशन क्या कहती है, कहते हैं मैम एम सी कॉनल्स के हिसाब से जो मेन फैक्टर होता है डिस्कॉनमी ऑफ स्केल का, वो रहता है मैनेजरियल प्रॉब्लम, यानी कि मैनेजमेंट का दिक्कत आना, which physically arise as a firm become a large scale producer. क्योंकि ये कब आती है, मैनेजमेंट की दिक्कत कब आती है, जब फर्म हद से ज़्यादा क्या करती है, लार्ज स्केल पे प्रोडक्शन करना शुरू कर देती है।
नेक्स्ट आते हैं external diseconomies. External diseconomies क्या होते हैं? इंडस्ट्री के अंदर जितनी फर्में होती हैं सभी को इसका जो सामना करना पड़ता है external diseconomies का। कहते हैं external diseconomies are those diseconomy which are experience by all firms of an industry. Industry का मतलब क्या होता है बच्चों? ग्रुप ऑफ फर्म्स को हम इंडस्ट्री बोलते हैं। तो जितनी भी इंडस्ट्री के अंदर फर्में होती हैं सभी के सभी फर्मों का जो इस external diseconomies का जो सामना करना पड़ता है, फेस करनी पड़ती हैं। When the scale of production of an industry as a whole expand beyond manage, manageable limit, यानी कि जैसे ही मैनेजमेंट लिमिट के बियॉन्ड जाकर के इंडस्ट्री आउटपुट को यानी कि जो scale के लेवल को बढ़ाने की कोशिश करती है, उसका रिजल्ट निकलता है कि जितनी भी फर्में इंडस्ट्री के अंदर होती हैं सभी के सभी फर्मों का जो external diseconomies का जो फेस करना पड़ता है। This diseconomies are suffered by all firms in an industry irrespective of their scale of output. तो यहाँ पे जितने भी फर्में शामिल होती हैं इंडस्ट्री के अंदर सभी के सभी फर्मों का जो सामना करना पड़ता है diseconomies का। These are not confined to any particular firm, ये सिर्फ एक पार्टिकुलर फर्म के ऊपर असर नहीं डालती। When an industry in a given area expand beyond certain limit और then firm operating in that industry suffer external diseconomy. तो जब इंडस्ट्री ने एरिया को एक्सपेंड किया एक लिमिट के बाहर जा करके, तो जितनी भी फर्में उस इंडस्ट्री के अंदर आती हैं उन सभी को external diseconomy जो सफ़र करनी पड़ेगी, झेलनी पड़ेगी, उनके ऊपर जो इफेक्ट पड़ेगा external diseconomy का। Significant external diseconomies come into operations when many firms are localized at a particular place. तो यहाँ पे एक मेन कारण क्या रहता है इसका कि सभी की सभी फर्मों का एक पार्टिकुलर जगह पे लोकलाइज हो जाना, यानी कि सभी फर्में एक ही जगह पे क्या आ चुकी हैं, स्टैब्लिश हो चुकी हैं, तो ये दिक्कत कर जाता है, diseconomies का कारण बन जाता है। Then it become difficult for means of transport to cope with additional burden of traffic. तो यहाँ पे जब सभी फर्में एक ही जगह पे इस्टेब्लिश की जाएंगी तो वहाँ पे दिक्कतों का सामना करना पड़ेगा, ट्रैफिक बर्डन हो जाएगा, ट्रांसपोर्टेशन कॉस्ट बढ़ जाएगी। Firm experience great difficulty in producing raw material, procuring raw material. तो देखो जब फर्में इतनी ज़्यादा लार्ज नंबर ऑफ फर्म्स एक जगह पे पार्टिकुलर प्लेस पे लोकलाइज की जाती हैं, इस्टेब्लिश की जाती हैं, उससे वो सभी के सभी फर्में जब रॉ मटेरियल की डिमांड करती तो रॉ मटेरियल के ऊपर क्या होगी, दिक्कतें आनी शुरू हो जाएंगी। Because of large demand of raw material, क्योंकि लार्ज डिमांड की जाएगी, जो रॉ मटेरियल होगा उसकी बहुत ज़्यादा डिमांड बढ़ जाएगी। It become scarce and expensive. तो रिजल्ट क्या निकलेगा कि रॉ मटेरियल स्कार्स हो जाएगा, दुर्लभ हो जाएगा और महंगा होना शुरू हो जाएगा। Beside availability of skilled labour, तो यहाँ पे जो अवेलेबिलिटी होती है स्किल लेबर की वो भी दिक्कतें आएंगी, पावर की भी दिक्कतें होनी शुरू हो जाएंगी। Finance become difficult and expensive, जो फाइनेंस होगा, उधार पे जो पैसा उठाया जाता है वो फाइनेंस लेना भी दिक्कत में आ जाएगा, वो महंगा मिलना शुरू हो जाएगा, यानी कि रेट ऑफ इंटरेस्ट हाई हो जाएगी। Cost of land for the new firms become prohibited. तो यहाँ पे जो लैंड की इतनी महंगी मतलब कीमत हो जाएगी कि नई फर्म है जो वहाँ पे अगर इस्टेब्लिश करना सोचेगी तो वो क्या हो जाएगी, प्रोहिबिट हो जाएगी, उसके लिए रोक लग जाएगी। All this lead to closure of several firms in the industry. तो रिजल्ट क्या निकलेगा कि ये सारी दिक्कतों का सामना जब एक फर्म करेगी तो वो मजबूर हो जाएगी फर्म इंडस्ट्री को छोड़ने के लिए।
तो यहाँ पे इसका ओवरव्यू कवर करते हैं बच्चों कि external diseconomies क्या होते हैं कि जब एक इंडस्ट्री एक पार्टिकुलर लिमिट के बियॉन्ड जाकर के अपने लेवल ऑफ आउटपुट को बढ़ाती है तो जितनी भी फर्में उससे जुड़ी होती हैं उन सभी को external diseconomy जो सफ़र करनी पड़ती है। और यहाँ पे इसका मेन रीज़न क्या रहता है कि जब सभी के सभी फर्में एक पार्टिकुलर प्लेस के ऊपर लोकलाइज की जाती हैं, एक ही जगह पे इकट्ठी हो जाती है जब सभी फर्में, तो वहाँ पे बर्डन बन जाता है। किस चीज़ का बर्डन? ट्रैफिक बर्डन हो जाएगा, वहाँ पे ट्रांसपोर्टेशन की दिक्कत आ जाएगी, जो फाइनेंस है वो महँगा मिलना शुरू हो जाएगा, रेट जो उसकी अवेलेबिलिटी फाइनेंस की और जो रेट ऑफ फाइनेंस है वो हाई हो जाएगी, रॉ मटेरियल की दिक्कत आ जाएगी, क्योंकि एक टाइम पे सभी फर्में जो रॉ मटेरियल की डिमांड करेंगे, जिस कारण से रॉ मटेरियल भी महँगा होना शुरू हो जाएगा और वो उसकी जो स्कार्सिटी है वो भी बढ़ जाएगी। तो ये सारी दिक्कतों का सामना जब एक पार्टिकुलर फर्म को करना पड़ता है, पार्टिकुलर नहीं जितनी भी इंडस्ट्री के अंदर सभी फर्में होती हैं सभी फर्मों को सामना करना पड़ेगा इन सभी दिक्कतों का, तो इसको बोलते हैं external diseconomies. आई होप बच्चों आपको क्लियर हो गया होगा internal और external diseconomies क्या आते हैं। नेक्स्ट आता है कि balance कैसे कर सकते हैं इसके बीच में, balance between economy and diseconomy, यानी कि कोजेज क्या हैं constant return to scale के। अब यहाँ पे क्या होता है, balance का मतलब क्या होता है कि जैसे एक लेवल तक आउटपुट बढ़ाएगा तो वैसे वैसे फर्म को क्या है इंक्रीजिंग रिटर्न मिला। इंक्रीजिंग रिटर्न मिलने से क्या होता है बच्चों की जो कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन होती है वो डिमिनिशिंग चली जाती है, तो कॉस्ट डिमिनिशिंग जाने से क्या फर्म को economies हुई। तो अगर बियॉन्ड लिमिट जाकर के फर्म ने आउटपुट को बढ़ाया तो फर्म को क्या हुआ, diminishing return to scale लागू हो गया, जिस कारण से इंक्रीजिंग कॉस्ट है जो बढ़नी शुरू हो चुकी है, जिस कारण से diseconomies फर्म को फेस करनी पड़ी। तो यहाँ पे पहले वाली स्टेज में economies हुई, नेक्स्ट लिमिट बियॉन्ड प्रोडक्शन करने से diseconomies हुई, तो दोनों आपस में क्या हो जाएंगे बच्चों, काउंटर balance हो जाएंगी। तो इसको क्या बोलेंगे, balance हो जाना इकोनॉमी और diseconomy के बीच में, यानी कि constant return to scale का जो लागू होना। कवर करते हैं, कहते हैं कि जो economies of scale होती हैं gives, gives rise to increase in return to scale. तो economies का मतलब क्या होता है कि रिटर्न टू scale का इंक्रीजिंग रिटर्न टू scale लागू होना, यानी कि diseconomy of scale का मतलब क्या होता है कि यहाँ पे डिक्रीजिंग रिटर्न टू scale का लागू होना। There exist a wide range of output between the point at which economies of scale are encounter countered by the diseconomy of scale. तो यहाँ पे रिजल्ट क्या मिलता है कि एक पॉइंट पे एक ऐसी सिचुएशन आ जाती है जहाँ पे इकोनॉमी और diseconomy क्या होती हैं, काउंटर balance कर जाती हैं। जितने फ़ायदे उतने नुकसान, दोनों क्या हो गए, भरपाई हो गई है। फ़ायदा हुआ वो फ़ायदे का इस्तेमाल कर लिया नुकसान की भरपाई के लिए, काउंटर balance हो गया economies और diseconomies के बीच में। This is the range of constant return to scale. तो इसको क्या बोलते हैं, constant return to scale बोलते हैं। The firms enters the phase of constant return to scale after the phase of increasing return to scale exhibit exhaust itself and before the phase of decreasing return to scale sets. यानी ये कौन सी सिचुएशन होती है, ये वो पॉइंट होता है constant return to scale, ये वो पॉइंट होता है, ये वो फेस होता है जहाँ पे इंक्रीजिंग रिटर्न टू scale के बाद आता है, डिक्रीजिंग रिटर्न टू scale के पहले आता है। The main cause of the application of constant return to scale is self cancellation of economies and diseconomy of scale. तो यहाँ पे कांस्टेंट कब आती है, जब सेल्फ कैंसलेशन होती है, economies काउंटर balance हो चुकी है diseconomies के साथ।
In other words, constant return to scale arise when economy is exactly balanced by diseconomy. Constant return तब मिलता है जब इकोनॉमी एग्जैक्टली बैलेंस कर जाती है diseconomies को। ओवरव्यू के पॉइंट ऑफ व्यू से कवर करते हैं इसको। जो इनिशियल स्टेज होती है, इनिशियल स्टेज, इनिशियल स्टेज में क्या होता है बच्चों की जैसे जैसे फिक्स्ड फैक्टर ऑफ प्रोडक्शन के साथ वेरिएबल फैक्टर ऑफ प्रोडक्शन को बढ़ाया जाता है, जैसे जैसे फिक्स्ड फैक्टर के साथ साथ वेरिएबल फैक्टर को बढ़ाया जाता है, तो यहाँ से रिजल्ट क्या निकलता है इनिशियल स्टेज के अंदर इंक्रीजिंग रिटर्न टू स्केल मिलता है, इंक्रीजिंग रिटर्न टू स्केल है जो फर्म को मिलता है। इंक्रीजिंग रिटर्न टू स्केल का मतलब क्या होता है, डिमिनिशिंग कॉस्ट, यानी कि कॉस्ट क्या जाती है, डिमिनिशिंग जाती है। डिमिनिशिंग कॉस्ट का मतलब क्या आता है बच्चों, economies of scale, इसको बोलते हैं economies of scale की फर्म को क्या मिल रही है, economies मिल रही है स्केल को बढ़ाने से। लेकिन ये एक ऑप्टिमम लेवल तक होता है कि जैसे ऑप्टिमम लेवल के बियॉन्ड जा करके फिक्स्ड और वेरिएबल फैक्टर को मतलब कंबाइन किया जाता है, जब फिक्स्ड फैक्टर के साथ वेरिएबल फैक्टर की यूनिट्स को बढ़ाया जाता है तो एक लिमिट के बियॉन्ड जा करके, ऑप्टिमम लेवल के बियॉन्ड जा करके रिजल्ट क्या निकलने शुरू हो जाते हैं, फिर रिजल्ट मिलता है diminishing return to scale के, diminishing returns to scale लागू हो जाते हैं। Diminishing return to scale का मतलब क्या होता है, कॉस्ट का बढ़ना, यानी कि कॉस्ट क्या होती है, बढ़नी शुरू हो जाती है। कॉस्ट का बढ़ना क्या कहलाता है, diseconomies of scale, diseconomies of scale. तो यहाँ पे इनिशियल स्टेज के अंदर जैसे जैसे फिक्स्ड फैक्टर के साथ वेरिएबल फैक्टर को बढ़ाया, इंक्रीज रिटर्न टू स्केल लागू हुआ, मतलब कॉस्ट कम यानी कि इकोनॉमी स्केल में गई। लेकिन एक लिमिट तक संभव होता है। लिमिट कौन सी, जहाँ पे फिक्स्ड और वेरिएबल फैक्टर का ऑप्टिमम यूटिलाइजेशन किया जाता है उस लिमिट तक बढ़ता है आउटपुट जो होता है, यानी इंक्रीज रिटर्न टू स्केल जो लागू होता है। जब बियॉन्ड उस ऑप्टिमम लेवल के फिक्स्ड फैक्टर के साथ वेरिएबल फैक्टर को बढ़ाया जाता है, रिजल्ट क्या निकलता है, diminishing return to scale लागू हो जाता है, जिस कारण से कॉस्ट बढ़नी शुरू होती है, जिसे बोलते हैं diseconomy of scale. जब ये economies और ये diseconomies काउंटर बैलेंस हो जाती है, काउंटर बैलेंस का मतलब क्या है कि यहाँ से जो बचते हुए पैसा मिला उस पैसे का इस्तेमाल इस नुकसान को भरपाई करने के लिए कर दिया, तो इसका बोलते हैं क्या हो चुका है, काउंटर बैलेंस हो चुका है। Economies का यूज डिस इकोनॉमी को कॉप अप करने के लिए कर लिया, ये काउंटर बैलेंस हो चुका है। इस कारण से क्या लागू हो जाता है, constant return to scale है जो लागू हो जाते हैं। इस तरीके से बच्चों आज ये टॉपिक बनता था। आई होप कि आपको क्लियर हो गया होगा। नेक्स्ट क्लास में मिलेंगे किसी नए टॉपिक के साथ। ऐसे ही रेगुलर क्लासेस देखने के लिए आप मेरे चैनल commerce proficiency को subscribe, like और शेयर करें, बेल आइकन जरूर प्रेस करें ताकि जब भी मैं न्यू वीडियोस अपलोड करूं सबसे पहले नोटिफिकेशन के पास जाए, आप वीडियोस को सबसे पहले देखें और आपकी स्टडी बूस्टअप हो।